यह स्टोरी एक ऐसे साइकोपैथ की है जिसे लोगों को दुखी देखने में मजा आता है। वह लोगों को हर्ट करता है और जब लोग दुखी होते हैं तो इस बात से साइको को खुशी मिलती है। कहानी स्टार्ट होती है और हमें सीजे नाम का एक आदमी दिखाया जाता है जो प्लान नाम की लड़की के साथ सोया होता है। सीजर बिस्तर से उठने के बाद लिफ्ट से नीचे जाता है और फ्रेश होकर उस बिल्डिंग में आने जाने वाले लोगों को अटेंड करता है। दरअसल सीजर उसी बिल्डिंग का केयरटेकर होता है जिसकी वजह से उस बिल्डिंग के सारे रूम की डुप्लीकेट चाबी उसके पास होती है। और क्लारा सीजर की वाइफ नहीं बल्कि वह तो उस बिल्डिंग में रहती है जिसका सीजर केयरटेकर होता है। हर रात सीजर क्लारा के रूम में जाता है, उसे क्लोरोफॉर्म सुंघाकर उसके साथ सो जाता है और सुबह होने से पहले वहां से निकल जाता है। अब क्लारा अपने काम पर जा रही होती है और दरवाजे पर खड़े सीजर से टाइम पूछती है, फिर हंसते हुए वहां से चली जाती है। सीजर को उसे खुश देखकर बहुत तकलीफ होती है। सीजर लोगों को अपनी बातों से या फिर अपनी हरकतों से हमेशा दुखी करता है और उसे ऐसा करके बहुत खुशी मिलती है। शाम को क्लारा जब काम से वापस आती है तो रेस्ट करने के लिए अपने बेड पर लेट जाती है। उसी बेड के नीचे सीजर भी छिपा होता है और रात में क्लारा के सोने के बाद वह उसे क्लोरोफॉर्म सुखाता है और उसकी डेली इस्तेमाल करने वाली चीजों में कुछ केमिकल मिलाता है। फिर क्लारा के पास जाकर सो जाता है। सुबह होने से पहले वह क्लारा के रूम से बाहर निकल रहा होता है कि तभी अर्चना नाम की लड़की देख लेती है और वह सीजर को हमेशा ब्लैकमेल करने लगती है। क्लारा उन्हीं कॉस्मेटिक चीजों को इस्तेमाल करती है जिसमें सीजर ने केमिकल मिलाया होता है, लेकिन फिर भी क्लारा को कोई फर्क नहीं पड़ता और वह हंसी खुशी अपने काम पर चली जाती है, जिससे सीजर बहुत अपसेट होता है। अगले सीन में हमें एक माँ और बेटी को दिखाया जाता है जो इस अपार्टमेंट में ट्रेनिंग का काम करती हैं। सीजर डेली क्लारा के लोशन में केमिकल मिलाया करता। अब धीरे धीरे इसका इफेक्ट क्लारा के चेहरे पर दिखने लगा था। इसके अलावा वह क्लारा को लेटर लिखता और पेनफुल मैसेज किया करता था। इन सब से भी उसका जी नहीं भरा तो सीजर ने मीठी चीजों की सहायता से क्लारा के रूम में बहुत सारे कीड़े भर देता है, जिससे वह परेशान होकर उससे हेल्प मांगती है। सीजर उसके कुछ कपड़े और बैग लाकर देता है और फिर से खुशी खुशी क्लारा अपने ऑफिस चली जाती है। जाते हुए वह सीजर से कहती है कि प्लीज उसका रूटीन करा दे। क्लारा ने मिल रहे पेनफुल लेटर्स का कंप्लेंट पुलिस को किया होता है। अगले सीन में पुलिस आती है और इन्वेस्टिगेशन चालू कर देती है। सीजर किसी तरह से इसमें अपार्टमेंट क्लीनर बॉय को इन्वॉल्व कर देता है और पुलिस उसे लेकर चली जाती है। इन सब से सीजर का साइको लेवल और हाई होता है और वह क्लारा को जान से मारने का प्लान बनाता है। बेड के नीचे सीजर क्लारा का वेट कर रहा होता है। क्लारा उस रात अपने बॉयफ्रेंड के साथ आती है और बेड पर यह दोनों इंटीमेट होने लगते हैं। नीचे मौजूद सीजर को गुस्सा आ रहा होता है और गलती से क्लोरोफॉर्म उसी के फेस पर गिर जाता है। वह बेहोश होने से पहले वहां से निकलने की कोशिश करता है लेकिन कामयाब नहीं हो पाता। अगली सुबह जब उसकी आंख खुलती है तो वह बाथटब में होता है। जस्ट उसके सामने ही क्लारा ब्रश कर रही होती है, जिससे वह बहुत परेशान होता है। सीजर का बैग भी वहीं पर था। क्लारा सोच रही होती है कि यह बैग किसका है। किसी तरह सीजर उनकी नजरों से बचकर बाहर जा रहा होता है लेकिन वह पकड़ा जाता है। सीजर कहता है कि कल रूम क्लियर करते समय उसका बैग।
यहीं पर रह गया था, जिसे वह लेने आया है। सीजर उसे बैग देती है और वह वहां से चला जाता है। सीजर अब कुछ दिनों में यह अपार्टमेंट छोड़ने वाला होता है। यह बात जानकर एक लेडी उसके पास आती है और कहती है कि वह लोग उसे बहुत मिस करेंगे। सीजर उसे रिप्लाई करते हुए कुछ ऐसी बातें कहता है जिससे वह लेडी दुखी होकर वहां से चली जाती है। क्लारा और उसका बॉयफ्रेंड वीकेंड पर घूमने के लिए जा रहे होते हैं। जब यह बात सीजर को पता चलती है तो वह इतना ज्यादा मेंटल हो जाता है कि सुसाइड करने का डिसाइड करता है। जब वह बिल्डिंग की टेरेस पर होता है तो नीचे देखता है कि क्लारा वापस आ गई है। दरअसल वह प्रेग्नेंट थी और यह दोनों जब भी इंटीमेट होते हैं तो प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करते थे, जिससे उसका बॉयफ्रेंड क्लारा पर बहुत गुस्सा करता है कि ऐसा कैसे हो सकता है। उसी रात जब यह दोनों सो रहे होते हैं तो सीजर इन्हें बेहोश करके क्लारा के साथ इंटीमेट होता है, जिससे हमें पता चलता है कि यह पचासी जताई है। अगली सुबह जब क्लारा रूम में नहीं होती तो उसका बॉयफ्रेंड सीजर को बुलाता है और उसे इन सब बातों की इंक्वायरी करने लगता है। दरअसल क्लारा के बॉयफ्रेंड को क्लोरोफॉर्म की बोतल मिली होती है, जिससे उसका पूरा शक सीजर पर होता है और यहाँ इन दोनों के बीच लड़ाई हो जाती है, जिसमें क्लारा का बॉयफ्रेंड मारा जाता है। सीजर इस मर्डर को सुसाइड दिखाने की कोशिश करता है। अगली सुबह पुलिस आती है और इन्वेस्टिगेशन करती है, जिसमें वह सीजर से पूछताछ करते हैं, लेकिन उन्हें कुछ भी पता नहीं चलता और वहीं पर खड़ी अर्चना को इन सब की जानकारी होती है। इसलिए रात में सीजर उसकी पूरी फैमिली को बेहोश करके आशना को खिड़की से नीचे लटकाकर कहता है कि अगर उसने पुलिस को कुछ भी बताया तो वह उसके साथ उसके पूरे परिवार को जान से मार देगा। अगली सुबह फिर से इन्वेस्टिगेशन आती है, लेकिन उन्हें कुछ पता नहीं चलता। कुछ समय बाद क्लारा की मून उसे उस अपार्टमेंट से लेकर जा रही होती है। क्लारा काफी दुखी होती है और रो रही होती है, जिसे देखकर फाइनली सीजर को सुकून मिलता है। अब हमें कुछ महीने बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां पर क्लारा के हाथ में एक बच्चा होता है और उसे लगता है कि वह बच्चा उसके बॉयफ्रेंड का है। सीजर फिर से उसे एक लेटर भेजता है जिसमें उसने सारी सच्चाई लिखी होती है, जिसे जानकर क्लारा बहुत दुखी होती है और जिंदगी भर का दुख देकर सीजर बहुत खुश होता है। इसी के साथ मूवी का एंड हो जाता है। मिलते ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।